नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो 2011 में एक बड़ा आंदोलन हुआ था देश में LokPal लाने के लिए और 2013 में हमारे देश में LokPal एक्ट आ भी गया, लेकिन पाँच साल लग गए, इवन पाँच से भी ज़्यादा, छः साल लग गए LokPal के गठित होने में। क्या प्रॉब्लम आ रही थी? प्रॉब्लम देखो ये आ रही थी, LokPal एक्ट में प्रोविजन ये है कि LokPal सिलेक्शन कमेटी डिसाइड करेगी कौन LokPal का मेंबर बनेगा, कौन LokPal का चेयरमैन बनेगा। और LokPal की सिलेक्शन कमेटी में पाँच मेंबर्स हैं, प्रधानमंत्री, स्पीकर ऑफ लोकसभा, अपोजिशन के leader, chief justice of India और एक एमिनेंट जूरिस्ट जिसको सिलेक्ट किया जाएगा बाकी चार लोगों के द्वारा मिलकर। लेकिन देखो पिछली लोकसभा में कोई भी अपोजिशन का लीडर नहीं था, कोई मेन अपोजिशन पार्टी बनी ही नहीं, किसी पॉलिटिकल पार्टी के पास इतनी सीट्स आई ही नहीं कि वो मेन अपोजिशन पार्टी का दर्जा हासिल कर सके। तो इसलिए कोई भी लीडर ऑफ अपोजिशन पिछली लोकसभा में नहीं था। तो लीडर ऑफ अपोजिशन नहीं था, इस वजह से ये LokPal सिलेक्शन कमेटी गठित नहीं हो सकी और ये कमेटी गठित नहीं हुई इसलिए LokPal के मेंबर्स का चयन नहीं हो सका, LokPal के चेयरमैन को नहीं सिलेक्ट किया जा सका। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो इस छोटी सी कमी को आसानी से दूर किया जा सकता था। या तो वो पॉलिटिकल पार्टी जिसके पास सबसे ज्यादा सीट्स थी उस पॉलिटिकल पार्टी के लीडर को लीडर ऑफ अपोजिशन माना जाता था, माना जा सकता था इस सिलेक्शन कमेटी के लिए। या फिर अगर आपको यह पसंद नहीं था तो LokPal एक्ट को ही आप अमेंड कर देते और उसमें यह प्रोविजन कर देते कि लीडर ऑफ अपोजिशन की पोस्ट अभी खाली है, तो वो पॉलिटिकल पार्टी जो विपक्ष में है, जिसके पास सबसे ज्यादा सीट्स हैं, उसके लीडर को इस LokPal सिलेक्शन कमेटी में जगह दी जा सकती है। लेकिन दोनों में से एक भी काम सरकार के पास नहीं किया गया, ना तो ये सिलेक्शन कमेटी पूरी हुई और सिलेक्शन कमेटी पूरी नहीं हुई तो LokPal का भी गठन नहीं हुआ। बाद में देखो जब सुप्रीम कोर्ट में एक कंटेम्प्ट पिटीशन फाइल की गई कि देखो आपके आदेश का उल्लंघन हो रहा है, सरकार ने अभी तक LokPal का गठन नहीं किया है, तो सुप्रीम कोर्ट ने सरकार पर फटकार लगाई कि भैया आप जल्दी से LokPal का गठन करो। तो बिल्कुल अंत में जाके, अपने पिछले कार्यकाल के अंत में जाके सरकार ने एमिनेंट जूरिस्ट को चुना मुकुल रोहतगी, जो पहले अटॉर्नी जनरल थे सरकार के, और मल्लिकार्जुन खड़गे को भी इनवाइट किया गया, लेकिन स्पेशल इनवाइटी के तौर पर मल्लिकार्जुन खड़गे जो कांग्रेस के लीडर हैं, उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने बोला कि ये तो सिर्फ देखो दिखाने के लिए है, एज ए टोकनिज्म पोस्ट है, इसलिए मैं इस सिलेक्शन कमेटी की गतिविधियों में पार्टिसिपेट नहीं करूंगा। तो चार मेंबर्स ने ही मिलके LokPal का गठन कर दिया। LokPal के जो मेंबर्स हैं, देखो ये बात हम आंसर्स में नहीं लिख सकते, लेकिन राइटर का ये बोलना है कि LokPal के जो मेंबर्स हैं उनमें से काफ़ी मेंबर्स ऐसे हैं जिनका रुझान सीधा-सीधा सरकार की तरफ रहा है। मतलब सरकार ने अपनी पसंद के लोगों को शामिल कर लिया है LokPal में। इतना सब कुछ हो जाने के बाद फिर भी देखो एक उम्मीद थी, अब LokPal का गठन हो गया है तो LokPal अच्छे से काम करेगा और हमारे देश में हायर लेवल पे जो करप्शन देखने को मिलता है उस करप्शन को दूर किया जाएगा। बट देखो LokPal के गठन को 10 महीने पूरे हो चुके हैं, अभी तक सरकार ने रूल्स भी नहीं बनाए हैं जिनके अकॉर्डिंग LokPal को कंप्लेंट देने के लिए फॉर्म फिल किया जा सकता है। इवन देखो सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी तक वो रूल्स भी फॉर्मुलेट नहीं किए हैं जिनके अकॉर्डिंग पब्लिक सर्वेंट्स को अपनी एसेट्स डिस्क्लोज करनी है। LokPal के एक्ट में प्रोविजन ये था कि LokPal के एक्ट के आने के बाद एक साल के अंदर अंदर पब्लिक सर्वेंट्स अपनी एसेट्स को डिस्क्लोज करेंगे, लेकिन इसमें बाद में अमेंडमेंट लाई गई थी। बट अभी तो देखो ऑलमोस्ट सात साल पूरे हो चुके हैं LokPal एक्ट के आए, अभी भी सरकार ने रूल्स नहीं बनाए हैं जिनके अकॉर्डिंग सभी पब्लिक सर्वेंट्स अपनी एसेट्स को पब्लिक में डिस्क्लोज करें। LokPal एक्ट में प्रावधान ये भी है, LokPal के पास अपनी एक इंक्वायरी विंग होगी जिसके हेड होंगे डायरेक्टर ऑफ इंक्वायरी, अपना एक अलग से प्रोसिक्यूशन विंग होगा जिसके हेड होंगे डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्यूशन। बट देखो दुखद बात यह है, LokPal के गठन को 10 महीने पूरे हो चुके हैं, अभी तक इंक्वायरी विंग और प्रोसिक्यूशन विंग को सेटअप नहीं किया गया है और ना ही LokPal ने अभी तक डायरेक्टर ऑफ इंक्वायरी या फिर डायरेक्टर ऑफ प्रोसिक्यूशन के पद पर किसी को अपॉइंट किया है। इवन अभी तक तो कोई ऐसे रूल्स भी नहीं बने हैं कि कैसे LokPal को प्रीलिमिनरी इंक्वायरी कंडक्ट करनी है, कैसे इन्वेस्टिगेशन करनी है, क्या प्रोसीजर हो सकता है, मतलब कुछ भी तैयार नहीं है अभी तक। जो बेसिक प्रोसीजर होना चाहिए किसी भी संस्थान के काम करने के लिए, वो प्रोसीजर अभी तैयार नहीं है। LokPal से संबंधित जो पोस्ट है वो खाली है। देखो LokPal के मेंबर्स की जो पोस्ट है वो तो फुल है, हालांकि कुछ समय पहले एक मेंबर थे जस्टिस भोसले, उन्होंने अपना रेजिग्नेशन दे दिया था। बट बात यहाँ पर यह है, LokPal संस्थान से जुड़ी जो दूसरी पोस्ट है वो खाली है, जो कि बहुत ज़्यादा जरूरी है LokPal के इफेक्टिव रूप से काम करने के लिए। LokPal की वेबसाइट ये बोलती है कि 30 सितंबर 2019 तक एक हज़ार पैंसठ कंप्लेंट्स LokPal को हासिल हुई, जिसमें से हज़ार कंप्लेंट्स को डिस्पोज कर दिया गया। लेकिन भैया आपने अपनी इंक्वायरी विंग सेटअप नहीं की, अपनी प्रोसिक्यूशन विंग सेटअप नहीं की, अभी तक रूल्स ही नहीं है कि कैसे आपको प्रीलिमिनरी इंक्वायरी कंडक्ट करनी है और आप कंप्लेंट्स को डिस्पोज कर रहे हो। तो कोई पर्सन कल को कोर्ट में जा सकता है कि जब मेरी कंप्लेंट को डिस्पोज किया गया तब तक तो रूल्स ही नहीं थे कि उनको इंक्वायरी कैसे करनी है, तो फिर कैसे मेरी कंप्लेंट को डिस्पोज कर दिया गया। तो कहने का मतलब यही है कि LokPal का जो इंस्टीट्यूशन है इस पर सरकार अभी भी ध्यान नहीं दे रही है। अपनी पूरी पावर्स का यूटिलाइजेशन LokPal के द्वारा नहीं किया जा रहा है। ये LokPal को गठित करने की जो मांग थी ये देखो 50 साल पुरानी थी, लेकिन 50 साल बाद किसने सोचा था जब LokPal हमारे देश में आएगा तो इतना इनइफेक्टिव होगा। तो शायद लगता ये है कि एक और आंदोलन की आवश्यकता है कि LokPal जो अब आ चुका है इसे इफेक्टिव बनाया जाए, ताकि ये LokPal का संस्थान हमारे देश में करप्शन को खत्म कर सके। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.